आधा जून बीच चुका है और धर्ती सूरज के ताप से जल रही है गर्म हवाओं ने लोगों की प्यास को और बड़ा दिया है ऐसी गर्मी में घर से बाहर निकलने पर इंसान सिर पर कोई छाउँ डूड़ता है और गले को तर करने के लिए उसकी नजरें पानी को तलाशती है पहले का जमाना कुछ और था जब बाहर प्याव दिख जाया करते थे कहीं नगर निगम की तरफ से व्यवस्ता होती थी तो कहीं कुछ स्यम सेवी संस्थाएं पीने का पानी लोगों को उपलब्द कराती थी हर नुकड या चौराहे पर कोई नो कोई इंतिजाम जरूर दिख जाता था लेकिन अब न जाने कहां ये प्याव गुम हो गए हैं न तो फूस की जोपड़ी में से कोई पानी पिलाता है और नहीं कहीं छाओं में मटकों में रखा पानी रहागीरों को मिल पाता है जेट के मंगलवार को तो लोग छबीले लगा कर पानी पिलाते हैं लेकिन गर्मी और प्यास तो सोमवार मंगलवार देख कर नहीं आती जो इंग दोनों तप रहा है नोईडा में परचंड गर्मी से लोग बेहाल है सोमार को गर्मी ने पिछले 6 साल का रिकार्ड तोड़ा है यह नजारा आटियो आफिस का है जहां हर रोज काफी संख्षा में लोग अपने काम कराने आते हैं गर्मी में हलकान लोगों को यहां रखा मठके का पानी मिलता है तो उनकी जान में जान आती है यह ववस्ता आटियो आफिस की तरफ से कराई गई है दिल्ली एंसी आर में तापमान लगातार बढ़ रहा है कल की बात की जाए तो कल नोड़ा में गर्मीने पिछले 6 साल का रिकोर्ड तोड़ा तापमान 40 डिगरी तक रहा और इसी तरीके के हालाद दिल्ली में भी लगातार बने हुए सरकारी दफ्तरों की हम रेल्टी चेक कर निकोसिज कर रहा है के सरकारी दफ्तरों में जो आने वाले लोग हैं उनको पानी पीने के लिए या च्छाया की कि इस तरीकी की विवस्ता की गई है आर्टी ओफिस में मौजूद है यहाँ पर जो प्याओ लगाया गया था जो तापमान है वो काफी ज़्यादा रहने का अनुमान जताया गया है कुछ लोग भी हमारे साथ मुझूद है बाजब गर्मी बहुत ज़्यादा है कैसे बच रहे हैं बाज कहीं भी पानी मिल जा था पहले पानी पीते हैं कहीं गिरना जाए चकर रहा अब दिखाते हैं आपको नोड़ा पुलिस थानों और चौकी की तस्वीर है वैसे तो पुलिस थाने आते ही अच्छे अच्छों के हलक सूख जाते हैं खाकी वर्दी वाले लोगों को बेरहम नजर आते हैं लेकिन यहां खाकी वर्दी वाले गर्मी में आपकी प्यास बुजाने के लिए पानी का इंतिजाम किए बैठे हैं पानी से भरे मठके रखे हुए हैं जिसे पुलिस बाले भड़ते रहते हैं पुलिस सक्सक्त सक्तों तो दिखती है लेकिन उनकी ये तस्वीर बताती है कि पुलिस ठानों में भी पानी बचा है और उनकी आँखों में भी अब आपको लिए चलते हैं NCR के दूसरे बड़े शहर गाजियाबाद में जहां तापमान 45 दिग्री के पास चहल कद्मी कर रहा है ये तस्वीर गाजियाबाद रेलवे स्टेशन के बाहर की है इस स्टेशन से रोजाना कई हजार यात्री सफर करते हैं एक दशक पहले तक यहां आपको प्याओ देखने को मिल जाये करते थे लेकिन अब तो प्याओ का नामों निशान तक नहीं दिखता न्यूज स्टेट ने मौके पर जाना प्याओ का हाथ और वहां के लोगों से की प्याओ के बारे में पूस्ताश गाज़बाद सही दिल्ली NCR में भीशन गर्मी पड़ रही है इस गर्मी में सबसे ज़्यादा अगर कोई रहात देता है तो वो है थंडा पानी हर साल जब भीशन गर्मी पड़ती है तो सरकार की तरफ से एक बजट भी अलोट किया जाता है जगा जगा प्याव लगाए जाएं लेकिन इस बार क्या हालात हैं प्याव को लेकर Ground Zero से उसके बारे में आपको बताएंगे इस वक्त हम मौझूद हैं गाज़बाद रेलवे स्टेशन के बाहर जहां हर बार गर्मियों में प्याव लगता था लेकिन अब वो तस्वीर नजर नहीं आती है यहां जो लोग हैं उनसे हम बात भी करेंगे और जानेंगे क्योंकि जादतर लोग है बाहर से यहां आते हैं और ऐसे में उनको गर्मी की अंदर अगर राहत दे सकती है या मिल सकती है वो है पानी से तो आप बता ये प्याव की ववस्ता है या नहीं यह ठंडे पानी की रिल्वेस्टेशन के पास यह है गाजियाबाद का पुराना बसड़ा जो हमेशा व्यस्त रहा करता है जहां लिखा आईलव गाजियाबाद का ये बोर्ड बताने की कोशिश कर रहा है कि हमें गाजियाबाद से बेहद प्यार है उच गाजियाबाद से जहां जून की गर्मी में हमारे पीने के लिए पानी तक का इंतजाम नहीं है भला आप ही बताईए ऐसे गाज़ियाबाद से भला कोई कैसे प्यार करे जिसे हमारी प्यास की परवाह तक नहीं तभी तो इंसानों की इस बस्ति में पानी भी खरीद कर पीना पड़ता है अब हम आप पहुचे हैं गाज़ियाबाद के पुराने बस स्टेंड के बाहर जो गोलचकर है वहाँ पर आपको बताते हैं यहाँ पर अमूमन प्याओ की ववस्ता की जाती है क्योंकि यहाँ पर फुटफोलोइंग जादा है और जब गर्मी जादा पड़ती है तो लगन डिगम की तरफ से प्याओ की ववस्ता लोगों के लिए की जाती रही है ताकि लोग यहाँ पर ठंडा पानी पी सकें लेकिन अब वो तस्वीरे नहीं है क्योंकि यहाँ पर प्याओ ही नहीं है मैं चाहूंगा वीजे से कैमरे को पैन करके आपको तस्वीरे दिखाएं यह जो कोना आप देख रहे हैं जहाँ पर यह भाई मौजूद है यही पर अबूमन प्याओ की ववस्ता की जाती रही है लेकिन अब यहाँ पर प्याओ नहीं है न ठंडा पानी है जो सक्ष यहाँ मौजूद है उनसे भी बात कर लेते हैं ताइनगरी आगरा में तापमान 46-47 जिगरी के पार पहुँच चुका है और ऐसे बहें अगर बिबस्ताओं की बात की जाए हर बार बड़े बड़े चोराओं पर बड़े बजारों पर बड़े बजस्टेंड रेल्वे स्टेशन पर तमाम प्याओ लगवाते थे ताकि जो ल बात करेते हैं उस लोगों से बात मनम यह बढ़ाईए इस पर गर्मी का आलम तो बहुत जादा है और इंसान सुबह का निकलता है कब घर बापस आता है कुछ नहीं पता रहता और गर्मी इतनी है कि आसपास पानी की भी कहीं भी कोई सुविदा इधर नहीं है लेकिन आगरा परेटन नगरी है जहां देश दुनिया से सैलानी आते हैं ऐसे में सबसे ज़्यादा परेशानी परेटकों और उन यात्रियों को हो रही है जो ट्रेन या बस से सफर कर रहे हैं पहले प्रशाचन नहीं यात्रियों के लिए इस्टेशनों पर प्याओ की व्यवस्था करता था लेकिन वो अब बीते जमाने की बात हो चुकी है ताई जंगरी आगरा में गर्मी साथ में आस्मान पर है वो किसी ना किसी तरीके से अपने आपको बचाते हुए नजर आते हैं चाहिए वो सीथल पे पतात पिये या फिर पानी से अपनी प्यास बजाए लेकिन प्रिशासन ने क्या कुछ दिजामात किये हुए हैं बड़े बड़े बच स्टेंड बड़े बड़े रेल्वे स्टेशन बड़े बजारों में वो हम एक रियल्टी चेक में आपको दिखाते हैं मैं समय आगरा के आई एस बीडी पर मौझूद हूँ प्रिशासन की तरफ से कि प्याओ व्याओ में नहीं मैं तो बड़े खरीद गई पीता हूँ पानी प्याओ की तलाश हमें खींचते हुए ले आई अलिगड जो ताले के लिए मशूर है लेकिन गर्मी में जब प्याओ सताएगी तो गले में ताला तो नहीं डाला जा सकता शरीर में पानी रहना तो जरूरी है मसूदाबाद रोडवेज बस स्टेंट पर कैसी है लोगों की प्यास और क्या वहाँ प्याओ के व्यवस्था है जाना न्यूज स्टेट सम्माद दाता ने हम माजूद हैं यहां अलिगड़ के रोडवेज मसूदाबाद बस अड़े पर यहां से आगरा मतुरा और तमाम ऐसे जगाओं के लिए बस आ जाती है यहां देखिए मैं कैमरा पसंद से कहुँगा देखिए दिखाए यहां देखिए पूस्ताज केंद का रहल है यह देख पानी की बेवस्ता कुछ आपको मिली है प्याओ लगा हुआ पीछे की तरफ है तो बाहर से यातरी आते हैं उनको दिखाई देता है नहीं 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 देखता नहीं होगा अंदर जाके दिखता होगा इसमें देखिए जो जो लगाई की यह प्याओ एक्दम बैक साइड मे है यहाँ देखे जो किनिक स्वचाले बना हुआ पुर स्वचाले उसके बाहर यह कहिन के देखिए पानी की प्याओ है अब यमना किनारे बसे शहरों को छोड़ हमारी तलाश पहुच चुकी है गंगना किनारे बसे शहरों की ओर यह है शहर कानपूर जो कभी यूपी का मैंचेस्टर कहा जाता था यहां मजदूरों की अधिकता है जाहिर है हर मिनिट पर लगने वाली प्याज के लिए वो हर ब करके सीतल पे पदा ढूंडते हैं वहीं अगर कानपूर में पानी की बात की जाए तो पानी लोगों को खरिद करके पीना उनके लिए जरूरी हो गया है दरसल तमाम छेत्रों में जो प्याव लगा जाते थे वो प्याव अब कहीं दिखाई नहीं पड़ते जिसकी वज़े स निसुल्क पानी मिलना बंद हो गया है जो हैंड़ पंप होते थे वो सूप चुके हैं ऐसे में लोगों के लिए पीने का पानी बड़ी समस्या कुछ लोग हमाई साथ बहुत उसे बात करते हैं जानते बैसा बीज़े कि आपके छेतर में कहीं कोई प्याव लगाया गया जि प्यास को बुझाने के लिए नियूज इस्टेट की टीम पहुंची महादेव की नगरी वारानसी में यहां घाटों किनारे हमेशा लोगों का जमावडा रहता है कई देशी विदेशी सेलानी भी आते हैं इस बीशन गर्मी में अगर किसी को प्यास लगे तो क्या करे क्यों कि ना प्याव नजरा रहा है और नहीं मटका वारनसी में तापमान 46 डिगरी से उपर है मानों ऐसा लग रहा है कि आसमान से अंगारे बरस रहे हूं इन सबों की बीच में लगातार एक बात आती है कि पीने की पानी की वेवस्था क्या है अमोमन प्याव को लेकर लगातार बात उठती रही है पर हम वारनसी के गंगा घाट पर हैं जहां पर आपकिस तरीके से कड़ी धूप है आप देख सकते हैं पर इस कड़ी धूप के बावजूद भी यहां पर कहीं भी आपको प्याव का इंतिजाम नहीं दिखाई देगा कहीं पर भी पीने का पानी जो है व अमोमन नजर नहीं आएगा हाला कि पहले हम देखा करते थे कि सरकारी बेवस्थाएं भी होती थी इस भीचन गर्मी में पीने के पानी के लिए क्योंकि सबसे ज़्यादा जो तब्यद खराब हो रही है वो पानी की कमी के करण ही सरीन में हो रही है डियाइडर्सन हो रहा है ऐसे में डॉक्टर भी कह रहे हैं कि अगर लगातार आप बाहर हैं तो अधिक से अधिक पानी पीते रही है पर जब वारानसी के गंगा घाटों पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से धूप है और यहाँ पर कहीं पर भी पीने का जो पानी है वो निसुर्क दिखाई नही लेकिन यहाँ भी हमसे पहले दुर्भागे पहुंच चुका था यहाँ पर भी प्याओ के नाम पर यह मटका तो रखा गया है पर यह मटका बिलकुल खाली है यानि कि एगर गरीब वेक्ती पानी पीना चाहे तो वो निसुर्क दूप से इस गर्मी में पानी भी नहीं पी सकता वीडियो जनलिस्ट सिवामी श्रागे साथ सुशान मखरजी निउस्टेच वारा नसी तमाम शहरों में प्याव को तलाशते निउस्टेट की टीम पहुंची प्रयागराज जो दो नदियों गंगा और यमना से घिरा है दुनिया तो यहीं जानती है कि प्रयागराज में इन दो नदियों के कारण पानी की प्रचूरता है फिर कहीं कोई प्याव क्यों नहीं दिखता शहर का सबसे पौश एरिया सिवल लाइन्स जहां इनसान प्यासा ही रह जाए हम इस वक्त मौझूद हैं प्रयागराज शहर के सुभाश शौराहे पर यानि सिवल लाइन्स में यह वो सिवल लाइन्स है जहां पर कुछ समय पहले तक सरकारी प्याव की विवस्था होती थी और इस चौराहे के चारों तरफ आपको पीने के लिए पानी साथ में गुड और बताशा भी मिल जाता था लेकिन दोर बदला है अब यहाँ पर कोई सरकारी विवस्था किसी प्याव की नहीं की गई हला कि एक समसा की तरफ से यहाँ पर यह घड़े रखे हुए प्याव बनाया गया है लेकिन जब हम इन घड़ों में जाग कर देखते हैं तो यह घड़े जो है इनके अंदर आप देखेंगे तो पानी नहीं है और नहीं कहीं किसी को गुड मिलेगा ना बताशा मिलेगा ना पानी मिलेगा लोग पानी खरीद के पी रहे हैं प्यागराज का रेलवे स्टेशन जहां रोजाना हजारों यात्री चड़ते उतरते हैं रिक्षा चालकों आटो वालों के भीड हमेशा बनी रहती है लेकिन पानी की बात यहां बेमानी है ऐसा लगता है कि यहां प्यास पर पाबंदी है पीना है तो इस्टेशन के अंदर जाईए वरना पानी को भूल जाईए हम इस वक्त मौझूद हैं प्रियागराज जंक्शन रेलवे स्टेशन के ठीक से और यहां पर जहां तक हमारी नजर जा रही है कोई सरकारी प्याओ यहां पर दिखाई नहीं देता हो जिन लोगों से हमने बात कि उन्होंने भी बताया कि आपको अगर पानी पीना है तो आपको रेलवे स्टेशन के अंदर जाना होगा वहां पर रेलवे की विवस्ता है पानी पीने की लेकिन उसके लिए आपको प्लेटफॉर्म टिकट लेना होगा प expansion के बाहर जहां दिन भर में हजारों की संख्या में मुसाफिर यहां पर आते हैं आप ये बताएं यहां पर कहीं पर प्याव की वबस्ता wildlife नहीं है दिन स्ट नहित्शा कांव गा Facina में नल लगा हो वहीं से लोग पानी पीते हैं प्रियागराज आए ही हैं तो रोडवेज बसड़े का नजारा भी देख लीजिए यहां भी प्याव का कोई इंतजाम नहीं है बसड़े के पीछे जाकर पानी मिलता है वो अभी किसी संस्था की ओर से उपलब्द कराए गया है हम इस वक्त प्रियागराज के सिविल लाइंस के बसड़े पर मौझूद है और अगर आप यहां वाले जो आटो और तमाम सवारिया उनकी भी संख्या यहां पर देखने को मिलती है लेकिन यहां पर किसी तरह से अप्याव जैसी कोई विवस्था नहीं हाला कि बस अड़े की जो अंदर की बिल्डिंग है आप यहां पर देखें यहां पर यह जो बस अड़े की तरफ से यहां पर पानी की विवस्था की गई हो तो देखा आपने हम प्याव की तलाश में यमना और गंगा किनारे बसे शहरों में भटकते रहे इस आस में कि कहीं तो प्याव दिख जाएगा जिसके जिम्मेदारी आमतोर पर नगर निगमों की होती है शायद प्रशाचन रहीम की बातों को भूल सा गया है कि रहीमन पानी राखिये बिन पानी सब सून पानी बिना न उबरे मोती मानस चून तीम नियोजिस्टे योपी में